आपके NEET में 20 क्वेश्चंस पक्के हैं अगर आपने ये चैप्टर्स अच्छे से कर लिए। सेम चीज मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका न्यूक्लिक एसिड। क्या है? न्यूक्लिक एसिड। वो कब समझ में आने वाला है आपको? जब आप बायोटेक के अंदर अच्छे से प्रोसीड करते हैं। ये 20 क्वेश्चंस आपके पक्के हैं अगर आपने इन पांच चैप्टर को अपने टिप्स पे कर लिया है। क्या है वो देखें, देखो जेनेटिक्स एंड मॉलिक्यूलर पढ़ने से पहले आपको बायोमोलिक्यूल बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। प्रोटीन क्या है, प्रोटीन के अंदर प्रोटीन, देखो प्रोटीन क्या है वो तो बात अलग है, प्रोटीन में किस टाइप के अमीनो एसिड्स हैं, अमीनो एसिड डिराइव्ड कहाँ से होते हैं, प्रोटीन जो एंजाइम की तरह बिहेव करते हैं किस टाइप के एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है। और एक बात और बता देता हूँ आपको, न्यूक्लियस के बारे में पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। न्यूक्लियस के अंदर होमोलोगस क्रोमोसोम क्या है, जीन क्या है, एलील क्या है, ये जनरल जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको कौन देकर के जाता है? न्यूक्लियस की पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन। बायोमोलिक्यूलर और न्यूक्लियस आपका क्लियर है तो जेनेटिक्स आपकी क्लियर है। Monohybrid cross, dihybrid cross, incomplete dominance, codominance, pleiotropy, polygenic inheritance, multiple allele, जो जनरल पॉइंट्स आपकी एनसीईआरटी ने दिए हों वही मैं बोल रहा हूँ। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, लिंकेज जनरल जो डिफाइन किया हुआ है, सेक्स डिटर्मिनेशन, ये सारे जो पॉइंट्स मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ सीक्वेंस से कि आपको monohybrid, dihybrid, further dominance, incomplete dominance and codominance, dominance जिसके अंदर दोनों आ जाएंगी, इनकम्प्लीट भी आ जाएगी और कोडोमिनेंस भी आ जाएगी, multiple allele, pleiotropy gene, polygenic inheritance, general points मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। ये सारे पॉइंट्स जो स्टार्टिंग के अंदर दिए हुए हैं इनके अंदर बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी तब आएगी जब आप बायोमोलिक्यूल के प्रोटीन एंड एंजाइम को बहुत अच्छे से पढ़ चुके होंगे और न्यूक्लियस को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। सेम चीज मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका न्यूक्लिक एसिड। क्या है? Nucleic acid. न्यूक्लिक एसिड की स्ट्रक्चर और न्यूक्लिक एसिड का फॉर्मेशन, फॉर्मेशन का मतलब replication. Central dogma of life आपको यहां पे पढ़ना है, जिसमें आप पढ़ते हैं रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ये सारे पॉइंट्स, ठीक है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पे हो जाएगा। तो ये सारे पॉइंट्स कब समझ में आएंगे? जब आपके एंजाइम्स अच्छे से क्रिस्टल क्लियर। आपको सर एंजाइम, यस, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर रेप्लिकेशन के एंजाइम, ट्रांसक्रिप्शन के एंजाइम, ट्रांसलेशन के एंजाइम, यूकैरियोटिक सेल के अंदर रेप्लिकेशन के एंजाइम, ट्रांसक्रिप्शन के एंजाइम, ट्रांसलेशन के एंजाइम, सारा खेल एंजाइम्स का है। इस चैप्टर के अंदर पूरा खेल एंजाइम्स का है। अगर आपको क्रिस्टल क्लियर है एंजाइम्स, प्रोटीएज, जगह जगह आपको नंबर ऑफ एंजाइम्स मिलेंगे, प्रोटीएज, काइनेज, न्यूक्लिएज। अगर आपके एंजाइम्स अच्छे से क्लियर हैं तो आप बहुत अच्छे से प्रोसीड कर पाएंगे इसके अंदर। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए, लास्ट टाइम इस चैप्टर से nine to ten question straight forward आपको देखने को मिले थे। स्ट्रेट फॉरवर्ड, इनडायरेक्टली तो काफी सारे हैं, नाइन से टेन, नाइन टू टेन क्वेश्चन। समझ में आ रही है बात? एक बात बता देता हूं मैं, ये चैप्टर जिन स्टूडेंट ने कर लिए, third number evolution, third number evolution, evolution के अंदर जो सेवन पॉइंट नाइन फिगर है, सेवन पॉइंट टेन फिगर है, या फिर फर्दर एडेप्टिव रेडिएशन है, evidences, uh, for evolution, evidences for जो इवोल्यूशन आप पढ़ते हो, चाहे वो, आ, एनाटॉमिकल हो, मॉर्फोलॉजिकल हो, एम्ब्रियोलॉजिकल हो, बायोकेमिकल हो, या फिर बायोजियोग्राफिकल हो, ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए इवोल्यूशन के, वहां से क्वेश्चन फिक्स रहता है। उसके अलावा ह्यूमन इवोल्यूशन को आप अलग से पढ़ें, पूरा कंप्लीट जो ह्यूमन इवोल्यूशन है, ह्यूमन इवोल्यूशन जो है उसको आप अलग से पढ़ें, और ब्रीफ अकाउंट ऑफ इवोल्यूशन जिसमें सारे के सारे ईराज आपको अच्छे से पता होने चाहिए, Azoic, Archaeozoic, Proterozoic, Palaeozoic, Mesozoic and Cenozoic. इसके अंदर आगे फर्दर, अ, जो पीरियड है, Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous and Permian, sequence से अगर सीक्वेंस आपको याद है तो चीज़ें आप अंदर की जो चीज़ें बहुत अच्छे से याद रख पाएंगे, लंबे टाइम तक रिटेन रख पाएंगे। ठीक है, एक क्वेश्चन फिक्स रहता है यहाँ से। <clears throat> देखें आप, तो इन तीन चैप्टर, चाहे मैं जेनेटिक्स की बात करूं, मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस और इवोल्यूशन बेसिक्स हैं, और यहां पर आपको in between population genetics Hardy Weinberg principle दिया हुआ है। हर साल डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे से यहां से क्वेश्चन आता ही आता है। समझ में आती है बात? और उसके अलावा म्यूटेशन के बारे में डिफाइन किया हुआ है, किसके बारे में डिफाइन किया हुआ है? म्यूटेशन के बारे में, तो आप अच्छे से देखें। नेक्स्ट, इसके बाद जब आपने मॉलिक्यूलर पढ़ लिया, मॉलिक्यूलर के अंदर लास्ट में ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अच्छे से पढ़ ली है, वो कब समझ में आने वाला है आपको? जब आप बायोटेक के अंदर अच्छे से प्रोसीड करते हैं। Modern R D T, recombinant DNA technology, जिससे आप अपना डिजायर्ड प्रोडक्ट डिजायर्ड एनिमल के अंदर अगर सूटेबल एनवायरनमेंट है तो इजीली प्रोड्यूस करवा सकते हो।
ठीक है, तो ये पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखें। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को स्टेप बाय स्टेप आपको समझना है, और इसका बेस भी क्या है, आपके एंजाइम्स और आपका बायोमोलिक्यूल चैप्टर। फिर further biotechnology and its application, biotechnology and its application के अंदर आपको जनरल पॉइंट बीटी कॉटन क्या है, आरएनए इंटरफेरेंस क्या है, जीन थेरेपी क्या है, तो या फिर फर्दर इंसुलिन फॉर्मेशन कैसे हुआ था, ये जनरल मेजर फोर पॉइंट्स आपको दिए और इन फोर पॉइंट्स से हर साल फिक्स है, क्वेश्चन आता ही आता है। ठीक है, एक एक पॉइंट्स जो है वो आपको समझ में आने चाहिए, एक एक चीज़ जो है वो आपको समझ में तब आएगी जब आपके बेसिक्स क्लियर हैं। बायोमोलिक्यूल, आप कहेंगे सर इनके लिए बायोमोलिक्यूल की क्या जरूरत है? अरे भाई इंसुलिन प्रोटीन 51 अमीनो एसिड होते हैं, आरएनए इंटरफेरेंस न्यूक्लिक एसिड सीक्वेंस ही तो है आरएनए का, समझ में आती है। बीटी कॉटन या फिर जीन थेरेपी, एडिनोसिन डीएमिनेज, सोचें आप जो मैं बोल रहा हूं उसको आप थोड़ा सा सोचें, सब कुछ घूम फिर करके कहां आ रहा है वापस आपके बायोमोलिक्यूल पे। आरएनए इंटरफेरेंस, एनिमल किंगडम नहीं पढ़ा तो मिलवाडिगाइन इंका गणेशिया जो टबैको की रूट के अंदर डिजीज कोज कर रहा है, आपको समझ में ही नहीं आएगा। तो बेसिक्स आपके स्ट्रांग होंगे तब आप इसके अंदर चाहे वो जीन थेरेपी हो, चाहे वो जीन, जीन थेरेपी हो, चाहे वो आपका आरएनए इंटरफेरेंस हो, आरएनए आई इसको शॉर्ट में लिखते हैं, चाहे वो आपका बीटी कॉटन हो जिसमें cry one A C cry two A B पढ़ते हो, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी और क्राई वन ए बी, तो ये सारे पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होंगे अगर आप इसी सीक्वेंस के अंदर इनको पढ़ते हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, कैसे डीएनए को अपने एक्सट्रैक्ट करें, कैसे अपने, अ, पॉलीमराइज, अ, पॉलीमराइजेशन उसका करवा सकते हैं पॉलीमरेज चैन रिएक्शन के थ्रू, पीसीआर के थ्रू, और पीसीआर के स्टेप क्या-क्या हैं। लास्ट के अंदर डाउनस्ट्रीम प्रोसेस जो बच्चा छोड़ कर रह जाता है और वहां से क्वेश्चन आता ही आता है, प्योरिफिकेशन के लिए जो डाउनस्ट्रीम प्रोसेस लगाते हैं वो। तो मैं आपको बता देता हूं, ओवरऑल आप देखें ये फाइव चैप्टर्स आपके पास में है और मिनिमम बोल रहा हूं मैं ये ट्वेंटी क्वेश्चंस, कितना मिनिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस, ये ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके पक्के हैं अगर आपने इन पांच चैप्टर को अपने टिप्स पे कर लिया है। NEET एग्जाम का बायोलॉजी का twenty percent, no doubt biology के अंदर टोटल थर्टी एट चैप्टर्स हैं, बट उन थर्टी एट में से ये फाइव चैप्टर ऐसे हैं जो ट्वेंटी परसेंट NEET एग्जाम का पेपर कवर अप करते हैं। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझ लें। अगर ये चैप्टर, और ये आपको बता देता हूं फिफ्टीन question तो, फिफ्टीन question तो यहां से ही फिक्स है भाई। फिफ्टीन question उठा के देखें आप, लास्ट ईयर्स के पेपर्स आप अच्छे से उठा के देखें, फिफ्टीन question फिक्स है, आएंगे ही आएंगे, कोई किंतु परंतु है ही नहीं। और उसके अलावा सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस मिनिमम लेकर के जाते हैं। तो देख लें अब आप नेक्स्ट।